और इनके मुख्या का कोई और काम रहा नहीं, परदेश के विकाज से, परदेश के बेहतरी से कोई लेना देना नहीं है, कोई इसी तरह से कभी भौरा खिलाते हैं, कभी तलाब में छलांग मारते हैं, कभी गीडी निर्त करते हैं, कई धोलक बजाते हैं, कई बासी खाके खाते हैं तो यह तो यह इतनी काम रह गया है लगता है मुखमंत्री के इतनी काम है तो इसके बारे में हम क्या कहें अधिकारी लोग तो ऐसा है कि अब जैसा राजा करेगा वेशी प्रजा उसका नकल वही मंत्री करेंगे लेकिन मंत्री लोग नकल नहीं कर पा रहे क्योंकि येडी सब कोई नहीं चड़ सकता सब कोई छलांग भी नहीं मारता जिसे की छलांग मार देते हैं नदी नले में तो यह तो हमारे यहां के गजवेक मुग मंत्री है तो क्या करिए गार देश में समिधान बना हुआ है और द तमाम समिधानी की ब्यवस्था है, पूरे इस ब्यवस्था के ही कुचलने का जो फ्रमान जारी किया है, अब इव्यक्ति के अजादी तो सबको है ना, उसे ही कुचल देंगा तो बचेगा क्या, जिस समिधान की रचना बावा सहब अमेट करने किया, आज पूरा पूरे देश में भारती जन्ता पार्टी समरस्था दिवस के रूप में हम मना रहे हैं पूरे देश में, और ऐसे समय में परदेश के सरकार ने जो तुगलकी आदेश निकाला है, एक तरह से अपात काल घोसित किया है, कि सभी धरना परदेशन जितने भी लोकतांत्रिक तरीके से जितने होते से सब पर परति बंद लगा दिया जाएगा, इतने सारे कंडिशन उसमें लगा दिये गए, क्या बना दिये परदेश को, इसी इसी दिसा में चलेगा परदेश, पूरे ब्रबात करने पर तुले अगामी पांच, सुलला तारिक से हर जीला मुख्याले में पांच-पांच हजार लोगों का धरना परदेशन और जेल भरवान दोलन सुरू होगा, और देखेंगे कि उनके जेल में कितनी जगा है, सर, क्या लगता है जय और विरू की जोड़ी दक्षिन पस्ची में लिखाई रहे हैं, अब कौन था जय, कौन था विरू, अब उसके बारे मुझे कुछ ही नहीं कहना, अब क्या हो रहा है, कैसे हो, क्या कॉन दक्षिन से उतरते हो रहा है, सास मंत्री के दवरा बस्तर में ह सरकुजा में लुक मंत्री का दरख क्या मनते हैं इसे, नहीं बिच्छा, अब कूछ रहे हैं, अब कूछ रहे हैं, अब क्या देखे हैं, उसके बारे में हम लोग क्या बताएंगे हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद